तो मैं बताना चाहती हूं कि इंशालला पाकिस्तान ततीरीक इंसाफ इंसिन्द के कुट्टों को काभू करके रहेगी वेटो वेटो अभी वेटो इन बक्रियों को चुपकर आया भी आप बर्धाश करें अन पारें सब्सकेर करें सब्सक्राइब करें अपनी तक्रीद पर पहले में झाले पांच मिनले तु है अभी साड़े पॉस्तर ना तो नाजरीना अजिए दौा बुटो ने बड़े सकते लगें पीपल्स पार्टी के बारे में नवा जड़दारी और बिलावल भुटो के बारे में बहुत ही गंदे किसम के लफास भी आप कह सकते हैं तो इन्होंने क्या का आई यह पहली वीडियो देखें उस पर बात करते ह यह है लारकाना में माबाप जो अपने कुछ ओवर धीक बांकर धीक पांग रहे है यह बुडा बाप लोगों से और अपने बच्चे की लाश के लिए इंबॉलेंस के लिए वहां से लोगों से पैसे मांग रहे इस पे भी ऑन पहेंगे जीए बूटो यह लारकाना का यह ल रात को देर से इसको हॉस्पिटल में लेकर आए और उसको जो है ऑक्सिजन लगाई गई जिसकी वज़स और डॉक्टर साहबा सनम मक्सी जो रात को नहाँ पर अपनी ड्यूटी सरंजाम देरीं थी मोबाइल यूस कर रही थी तीन डफा ये वाले उसके पास गए डॉक्टर स तो यहां दूर बरने का मकाम है इस पूरी पिपस पार्टी की इस पूरी गवर्मेंट के लिए के एक बच्चे को ऑक्सिजन लगा हुआ है और उसके बाद वो सनम मक्सी आती है उस बच्चे के ऑक्सिजन निकालती है उस बच्चे को अब बाद के गोद में देकर उसे धक् निकालती हैं और उसके बाद वो बच्चा कुछी घंतों में मर जाता है तो यहां भी हम कहेंगे जीए भुतो अभी सबर करो सबर करो होसला रखो बढ़दाश्ट करो होसला के होसला हाँ डोग बाई के इसे जैए वैसे तो बहुत ज्यादा है् मेरी तक्रीर में कोई ना उठे मैं स्पिकर साव आप से रुक्वेस्ट करूंगी फिर जहां पर चार्टी बैट्ट लायट्टॉ मैं पुरानी बात नहीं करूंगी मैं अभी परसों की बात करती हूँ के 26 लोगों को कुटों ने काड़ लिया जिसमें 11 बच्चे थे तो हमारी हेल्थ मिनिस्टर साहिबा कहती है अभी 10 साल और लगेंगे कुटों को काबू करने में तो 13 साल और पहले लगेंगे 10 साल और लगेंगे कुटों को काबू करने में तो मैं बताना चाहती हूँ कि इंशालला पाकिस्तान तेरी के इंसाफ इन सिन्थ के कुटों को काबू करके रहेगी और कुछी महीनों में इनका काम तमाम करके रहेगी इंशालला सब्सक्राइब करें इन भकरियों को चुपकर आए अभी आप बडाश करें अप बिढ़करई आप दिए सब्सक्रीख यह बैद ने तब हैं मेरा एप यह हमारी अभी सिपर प्रणाइब करें अपनी तकरीद है पांच मिनट हुए अभी इनको बहुत है लाड़काना में लाड़काना में यह माँ भेंच के साथ लेकी हुए जखमी थी इसको एंबॉलेंस नहीं दी गई और यह जो है भेंच के साथ लुगाई दारी होस्पिटल इन बखरियों को चुपकराएं अपनी रखरीन में जो है वो शिर्व एक एक वसके इनके कुटे जो है खाते हैं वो खाने तो यह हमारे थर के बच्चे जो भूख से मर रहे हैं अरे चुक करो अभी आई बड़ी यह कारगर्दगी इनकी न्यू यू यर्क टाइम में जो एक हैपटाइडिस टॉप पे जो है यह पहुची वी हैं है एच आई वी तो यह इनकी कारगर्दगी आए और एक खास बात जो इनके यह बिचारे बिलावल साहब इन्होंने सनती जोन का इस्तार किया लेकिन इन बिचारों को पता ही नहीं है जहां का इस्तार किया वहां पे कोई फैसलेटी मौजूद नहीं है तेरा साल बाद इस जगह का सतार किया गया और 2020 इनका कसूर नहीं है यह न पाति तो ठोर नहीं के गूम रहें तो फिर ऐसे काम होने जैसे स्थो डगेगी ये उन्होंने उस्तिता किया लाखो करोर रुपे का ठीका लगाया अरे मुहतरमा बेनजी भुटो की तो लाज रख लो उनके नाम की तो लाज रख लो वहां के जहां से आप लोग वोट लेते हो नवे अरब खरब रुपे लाटाना को दिये गए कहां गए आप सब इन पक्के के ढाकों के पैटों में गए कहां गए वो ये पुरे सिन्ध को पता है जैसे इन कुत्थों को काबू किया जाएगा इंशालला इस करप्शन को भी खतम किया जाएगा इंशालला ये इनोंने इन्शालला अभी बंद होंगी ये जो है इन्होंने इफ्तिता किया और इनको कुछ पता ही नहीं है और असल में इनके साथ लोग ही हो थे न घदे गोड़ो को पढ़ाने वाले लोग थे इनके साथ जो इफ्तिता करते वक्त थे पर्ष उठाने वाले लोग इनके साथ थे अफ्तिता के वाद चायना का अनील कपूर इनके साथ था तो ये ऐसे लोग होंगे तो इसे अफ्तिता भी ऐसा ही होगा तो मैं कहना चाहती हूँ के बीबी के नाम की आप सियासत करते हो भुटो के नाम की आप सियासत करते हो वहाँ से आप वोट लेकर आते हो लेकिन आपने खर्बो अर्बोर का आपने लाड़काना का जो बजट आपने रखा और जो लिया है तेरा सालों में जो आपने खाया है वो कहां गया पहले तो उसका जवाब दे ये सिर्फ नम्बरों की हेर फेरे जो ये मोटी मोटी बुक्स लाके हमें दिखा देते लेकिन इनके काम इनकी कारगर्दगी जीरो है बच्चे यहां पर यहां पर जो है कहा जाता है करनी है नि लोगों इस लोगों ने सिर्फ जो है आप यह दोस्तों आपने गुफ्त को सुनी दौब भुटो भी जो पाकिसान तरीक तरीक इन्साफ की रहनुमा भी है इन्हों ने सिदा सिदा का कि इन कुटों को हम जो है वो काबू कर लेंगे महाँ पे जाहरा जर्दारी साब भी बठे होंगे और विलावल बुटो साब भी तो उनके मूपे का और उनके जो पार्टी की लेडिस थी उनको बकरिया कह दिया ये क्यों कह रहे हैं क्यूंकि इन्हों ने काय जी कि इन से हम सिन ले लेंगे अब अब मसला यह जो इन्होंने बात की अगर इमरान खान को इन्होंने इस तरह से कैदना किया होता तो हकीकतन ये सिन ले चुके होते ये बाद जरदारी को भी पता है और ये बाद नवाज शरीफ को भी पता है शबाज शरीफ को भी पता है सारी पार्टियों को पता है कि अगर ये काम हो गया तो इन से सिन चिन जाएगा इसलिए ये लोग अभी तक जो है ना इमरान खान को अंदर करके बैठे हुएं लेकिन अब खबरें ये आ रही हैं सच के जोट मैं नहीं जानता कि पांच-छे दिन में इमरान खान बाहर आ जाएंगे अगर इस इनके जो ट्राइल है इमरान खान का उसको मेरिट पर सुना जाए तो फिर इमरान खान हकीकतन बाहर आ सकते हैं और फौरी दोर पर बाहर आ सकते हैं लेकिन इमरान खान को अंदर रखना इसलिए मक्सूद है कि वो अंदर रह के इनको सुकून नहीं लेने देरा और के लोग उससे मुझाकरात की बात का रहा तो अगर वो बाहर आ गया तो यह उसका इन सब क्या हाल करेगा यह आप लोग सुछ हो सकते हैं तो भी वर्स अपनी राइक अजार कमेंट बॉक्स में रूड कीजिए का मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक लिए